तो भई लीजिये टोनी ककर ने ले लिया है मनीशा रानी का बदला वल येस लगता है कि मनीशा की दर्या दिली मनीशा तक ही रह गई टोनी ककर तक नहीं पहुँच पाई ये तो हमने आपको अपनी बीती रिपोर्ट में बताया और दिखाया ही था कि जब मीडिया ने जीया शंकर से मनीशा और टोनी के गाने के बारे में सवाल किया तो जिया ने कैसे पहले तो उस सवाल को बार बार नजर अंदास करने की कोशिश की लेकिन जब मीडिया जिया के पीछे पड़ गई तो जिया शंकर को इस सवाल का जवाब देना ही पड़ा इसके बाद अब टोनी ककर ने जिया को दिखा दिया कि वो भी इट का जवाब पत्थर से देंगे एक बार जिया ने टोनी इशा की सवाल को इग्नॉर किया और अब टोनी ककर ने जिया शंकर को ही इग्नॉर कर दिया असल में टोनी ककड अभिशेक जिया यानी की अभिया के गाने पर पूरी टीम और अभिशेक को कॉंग्राचुलेट करते हुए नजर आए टोनी ने अभिशेक मलहान अंशुल राघव शर्मा रजत नागपाल हर किसी को टैग करते हुए लिखा लवड इट लेकिन टोनी ने कर दिया जिया को अवाइड जिहां टोनी ने ना तो जिया शंकर को टैग किया ना ही उन्हें कहीं भी कॉंग्राचुलेशन्स कहा बता दें कि टोनी की ये हरकत मनीशा फैन्स ने भी नोटिस की मनीशा के एक फैन ने तो इस पर कमेंट करते हुए ये भी लिखा मुझे बहुत अच्छा लगा जैसे टोनी ककर ने जिया को इगनौर किया OMG, love you Tony, लगता है आप भी अभीशा शिपर हो Well, टोनी ककर अभीशा शिपर हो या ना हो लेकिन एक बात तो साफ साफ जाहिर हो गई दाट टोनी ककर डिस नौट लाइक जिया शंकर आट आल टोनी को नहीं है जिया बिलकुल भी पसंद Final Cut, News Desk